एक सितमबर बड़ा गुरुवार, तुलसी में बांधे ये एक चीज, हो जाओगे करोड़पती। दोस्तों, तुलसी तो सब लगाते हैं, लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं, इसलिए गुरुवार के दिन, तुलसी के नीचे बांधे ये एक चीज, मा तुलसी का मिलता है धेर सारा आश्रवाद, माता लक्षमी होती है आकर्षित, घर में नहीं आते कष्ट दोस्तों तुलसी का पौधा अगर आपके घर में लगा है तो ये आपके परिवार के लिए बहुती लावकारी है तुलसी के पौधे में देवी लक्षमी कर निवास माना जाता है और गुरु वार की दिन तुलसी के पौधे की पूझा करने से लाव अवश्य मिलता है बैद पूराण में बिष्टार पूर्बक बताया गया है लेकिन इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं कि तुलसी के नीचे ये एक चीज बांधने पर माता तुलसी का मिलता है आश्रवाद आपको वो सारी खुशी मिल जाती है जिसके आप हकदार हैं लेकिन तुलसी के नीचे ये चीज बांधना भी है जरूरी, दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे एक बिंती है, करपिया हमारे चल्लों को सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि ऐसी अध्यात्मिक जानकारियां हमेशा आपको हमसे प्राप्त होती रहे, और माता तुलसी के लिए एक लाइक तो बनत है, दोस्तों हिंदु धर्म में तुलसी माता को देवी लक्ष्मी के समानी पूजनी माना जाता है, भगवान विश्ण जी की पतनी बिंद्रा मानकर देव प्रभुदनी एक लशी के दिन तुलसी और शाली ग्राम का बिवाह, जिन घरों में, यनि की करवानी की भी हमारे य जरूरी माना जगया है, क्योंकि इनके बिना पूजा अपूण मानी जाती है, इहीं कारणों से सभी हिंदु परिवारों में तुलसी का पौधा जरूर होता है, अगर आपके घर में भी तुलसी है, तो शुक्षान्ति और सम्रिधी के लिए तुलसी मा को आप गुरुबार के दिन लाले चुनरी अवस्ष उढ़ाएं, अक्सर लोग जाने अंजाने में कई गलतिया कर देते हैं, वो लोग तुलसी का पौधा तो लगाते हैं, लेकिन माता रानी को चुनरी नहीं उढ़ाते हैं, जिसके करण उन्हें फलों की प्राप्ति नहीं होती, हमेशा जाद माता रानी को चुनरी अवस्ष शड़ाना चाहिए, तुलसी ना केवल एक पौधा है, बलकि हमारी माता है, आपको बता दे कि तुलसी को चुनरी उढ़ा कर रखा जाता है, लेकिन इस बात का ध्यान खास कुछ लोग ही रखते हैं, कई लोग ये भी गलतिया करते हैं, तु दोहारों पर चुनरी बदलना चाहिए, बलकि एक साफ सुतरी चुनरी माता तुलसी को हमेशा उड़ाना चाहिए, बगर चुनरी के माता अच्छी नहीं लगती, मात तुलसी नराज होती हैं, और आपको फलों की प्रापती नहीं हो पाती, तुलसी में कई दिब बिशक्ति को बहुत प्री है दोस्तो आपके घर से सभी कष्ट दोर होते हैं अगर आप तुलसी की पूजा करते हैं आपको श्वर्ग की भी प्राप्ती होती है इसमें कई दिबशक्तियां भी राजमान रहती है और बड़ी प्रसन्नता मिलती है दोस्तो अगर आपके पास चुनरे नही है तो आप माता तुलसी को लाल धागा यानि की लाल मौली धागा भी आप नीचे बांदें आप तुलसी माता को लाल धागा बांदें खाली पौधा कभी न लगाएं अगर आप लाल धागा मौली धागा आप बांते हैं तुलसी के नीचे तो इससे माता काफी वेहत प्रस नहीं बोलना चाहिए इससे आपके घर में कश्ट आते हैं माता तुलसी नराज होती है इसके आसपास जोते चपल जाड़ू पोछा रखना भी पाप माना जाता है तुलसी के आसपास गंदगी बिल्कुल नहीं करने चाहिए तुलसी में पौधे यानि तुलसी के पौधे के पौधे पौधे या फिर मिट्टी में आप दबा देना चाहिए तुलसी के पत्ता रविवार को नहीं तोड़ना चाहिए और नहीं रविवार को पूजा करने चाहिए तुलसी की सुबह साम पूजा करने चाहिए और साम के बकप एक दीपक जरूर जलाना चाहिए और दोस्तों खास बात तो यह कि तुलसी के नीचे आप लाल मौली धागा जरूर बान दें इससे आपके धन में ब्रदी होगी आपको अगर रोडपती भी हैं तो करोडपती बनने में देरी नहीं लगेगी गरीबी कोशो दूर चली जाएगी मालक्षमी कृपा बरसेगी तुलसी माता के कृपा बरसेगी तो दोस्तों अगर आप सच्चे दिल से माता तुलसी को अपने घर में बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बाक्षमी में लिखें जय माता तुलसी आपका स्वागत है हमारे घर में मा के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों और इसे सेर कर दीजेगा शेलों को सब्सक्राइब जिरूर कर लीजेगा जय माता तुलसी जय मालक्षमी